हालो मैं आपका अनुप रॉयकुमार स्वागत है आपको मेरी यूटूब चैनल पे जिसका नाम है अनुप रॉयकुमार और कुछ दिन से कुछ मैसेज आ रहा है कि तमब तम लोगों के जो पैच है जो रिदम पैटन है वो अपलोड करते तुरह दिखाई है तो मैं हट टाइ कुछ तो मेरा ही कोसिस रहता है कि मैं सबका रिपलाइ दू और जो जो कहिना है कि कुछ अपलोड कर किजिए कुछ पैटन दिखाए मैं वो कोसिस करता हूं कि अपलोड को दिखाए कुछ ताइम में होता निए पसिबल क्यूंकि अभी तुरसा लोगडाम चुट कारा मिल ग तो चलिए आज का जो सॉंग है वह तमा तमा लोग उसका जो पैटन है रिदम पैटन वह अपलोग में दिखाते हैं सॉंग नहीं प्लेए करेंगी और लिए रिदम कि टोन क्या है वह पहले सुनाजते हैं कि अ कि कि अ झाल झाल तो जिरिए इस्टार्ट करता है झाल झाल मैं बारवार एक ही बात पहता हूं कि रिदम का जो टोन है जो पैट का जो टोन है वो ऐसा लगना चाहिए कि आप जो प्ले करें वो ही औरिजिनल सौंग में प्ले हुआ है तो ऐसा लगना चाहिए तब ही आपको लगा कि आपका जो पैच है एडिटिंग वो सकस है तो मैं कभी भी पैड में सौंग प्ले नहीं करता हूं मुझे पसंद भी नहीं है क्योंकि और थोरा सा प्ले करके आपको दिखा देंगे वो भी अच्छा नहीं लगता है रिदम इसलिए मैं इस टैप का दिखाता हूं आपको लोग हो कि आप लोग समझ पाई कि इस सी गाने में इस टाइप का ही रिदम बजा है और फूल सौंग आपका एडिदम है थोरा सा आपको प्ले करके दिखा देंगे ऐसा नहीं है मैं फूल को सब्सक्राइब कर दो कि फूल दिखाने के लिए उसी धाच में आपका बोरिदम चलेगा तो सबसे पहले मैंने क्या प्ले किया है यह आपका च्छे कांटिंग में उसके बाद ग्लैप विष क्लाप्स करोylan है उसकासाब मैंने तो आपका साउंडेά यह आपको लगा कि आपका जो गाना है जो सींगा कर रहा है उसके सात्प जब आप प्ले करेंगे तो लगए आपका वोई ही माहोल जो और जहाज सौंग में है वह आपका आ रहा है तो इसी आपको प्ले करना होगा, तो कोई भी सौंगे ए replicate प्ले करते हैं उसको कोई बड़ बस करें कोई भी रिदम सोनीए लिए क्हांसे सुनीए कि फर अन्दर में रिदम कinen पैटन हो रहा है और किस तरह से एरिट किया गया था पूंसे आइससलों क्यें कि वह हम लोग 80 पर्साइंट 70 व्य नहीं दे सकते हैं हम लोग 10% 5% देते हैं रिदम में तो 5% तो अपका 10% तो अच्छा हो यही कोशिस में हम लोग रहता है कि रिदम कॉलिटी हो इसमें इसमें क्या होता है यह दो आता है बेस जो धोलोग का बाया है वेस बेस का साथ अपप लेकर यह जो होता है जो धोलोग प्रेया हो लोग एवेश होता है जो आपका खीच के आता है बेस ऐसे करके जो खीच के आता है वही मैंने यहां पर कोर्सिस किये और रिदम आपका वही आता है तो क्या हुआ इसमें दो बार आपका बाया प्ले हुआ खीच के वह बाया प्ले हुआ तो इसमें क्या होता जो रिदम पैटन है वह इसमें साउंड निखर क्या आता है इस ट्रैप का एडिटिंग करना होगा और प्ले करना हो तब आपको लए है कि साउंड कुछ कॉलिटी निकल रहा है और यहां पर जो है जो बेस जाना तर पैडि साउंड यहां पेड़ करता है तो इती तुम में तो हर टाइम लए नहीं चलता है तो जाएक बात है कि आपका वह गलत होरा है तो बेस पटन बजना को ज़रुत निकल्षट अब यह बजरत है तो इसी साथ आपका पार्कस्राग रिस करते हैं यह वाला यह वाला जो आपका टोन है यह टोन आपका रिदम प्ले हो रहा है यह मिक्स में उसके साथ यह पंच हो रहा है और इंड में यह आपका आ रहा है तो इसी तमब तम लोग के जो सौंगे जो लिदम है इसका इस टाप कर आप प्ले करते हैं तो आपको अगर को सेलेविटी आपको साथ आता है गाने-गाने में अगर आपको लगेगा कि वही माहल वही फील आ रहा है अगर अपका कोडिनेशन अच्छा हो या तो जो आपका कोड़े रहे है गीटार की बोट प्लेएर जो अगर सही तरह से माइने में दे रहा है तो आपको लगेगा कि वह जो माहल है वह मज़ादा है तो चलिये आज के लिए इतना ये तमा तमा लोगों का जो पैटन था जो रिदम पैटन था वह आप लोगर को दिखा दिए आप लोग झाल झाल